जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Mission University पर। दोस्तों, जैसा कि Mission University की पूरी टीम ने सिलेक्शन सीरीज 2.0 लॉन्च कर दी है, तो आप लोग सिलेक्शन सीरीज 2.0 के साथ बने और अपनी तैयारी को बनाएं बेहतर, ठीक है। Mission University की पूरी टीम ने जो है अपनी सब्जेक्ट की जिम्मेदारी ले ली है और सभी टीचर्स जोर शोर से अपने कोर्स को अंजाम दे रहे हैं। बस आप लोग Mission University के साथ जुड़ जाइए और अपनी तैयारी में लग जाइए और आप अपने ड्रीम यूनिवर्सिटी को पाइए। साथ साथ में आप Mission University को जो है सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि हर अपडेट, हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्रोवाइड कराई जाती है। और आपका अगर कोई डाउट होता है तो आप कमेंट में भी पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए Telegram channel और WhatsApp group को ज्वाइन कर सकते हैं। इससे आपको पर्सनल कॉन्टैक्ट मिल जाएगा, आप सीधे हमसे कॉन्टैक्ट करके बातचीत भी कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। आप चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर अपडेट नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके, ठीक है। आज हम बात करने वाले हैं B Com and B Com honours में जो चीज़ें आपको आज बताई जाएंगी वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट होता है कि B Com और B Com honours में क्या होता है, कितनी सीट्स होती हैं, फ़ीस कितनी लगती है, documents क्या क्या लगते हैं, क्वेश्चंस कैसे आते हैं, मतलब एमसीक्यू फॉर्म में आते हैं, कितने क्वेश्चन आते हैं, ये सब आज हम डिस्कस करने वाले हैं आप आज की इस वीडियो में। तो आइए देखते हैं। फिर सबसे पहले मैं यह कहना चाहूँगा कि आप Mission University यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और हम बात करते हैं Lucknow University entrance exam 2024 की जो भी स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो लोग चिंता ना करें, Mission University आपके साथ लास्ट टाइम तक खड़ा रहेगा और आप Mission University के साथ बस प्रॉपर बने रहें और विश्वास बना के रखिए, ठीक है। आज हम बात करने वाले हैं B Com honours, B Com and B Com honours में जो है क्या क्या खासियत हैं, क्या इसके लिए आपको पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, ये देखते हैं। तो आपके सिलेबस की बात करते हैं। इसमें ये सिलेबस है, ठीक है, ये सिलेबस है। सिलेबस में देखते हैं क्या क्या आता है। सबसे पहले तो इसमें मेंटल एबिलिटी आता है, ठीक है। मेंटल एबिलिटी से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कॉमर्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपके अकाउंटिंग के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कॉमर्शियल मैथ्स के क्वेश्चन आते हैं आपको इसमें B Com and B Com honours में कॉमर्शियल मैथ्स के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इकोनॉमिक्स के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको इकोनॉमिक्स की जो है वीडियोस मिल जाएंगी, आप लोग इकोनॉमिक्स पढ़ सकते हैं। साथ में आपको कंप्यूटर भी पूछा जाता है, कंप्यूटर। और देखते हैं तो टेन प्लस टू लेवल, मतलब आपका ज़्यादा से ज़्यादा इलेवेंथ और ट्वेल्थ का पूछा जाता है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ का पूछा जाता है। तो आप लोग इलेवेंथ और ट्वेल्थ पे फोकस कर सकते हैं। साथ साथ में जो भी स्टूडेंट तैयारी करके आए हैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ की, तो उनको हमारे साथ रिवीजन करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो आप लोग अपनी तैयारी को बहुत बेहतर बना सकते हैं। तो आज हम ये देख चुके हैं कोर्स, मतलब सब्जेक्ट कौन-कौन से आते हैं, तो ये चीज़ें आपकी हो गई हैं। अब हम बात करने वाले हैं कि इसमें क्वेश्चंस किस फॉर्म में पूछे जाते हैं, तो आपको बता दें कि इसमें एमसीक्यू फॉर्म में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एग्जाम आपका एमसीक्यू में होगा, मतलब आपको एक क्वेश्चन दिया होगा जिसके चार ऑप्शन दिए होंगे, उसमें से एक सही का आपको टिक लगाना है, ठीक है। और ओएमआर पे भी होता है, ओएमआर पे ही होता है इसका। और क्वेश्चन कितने आते हैं, तो क्वेश्चन 100 आते हैं, एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है और टोटल नंबर होते हैं 200। 200 नंबर का पूरा पेपर आता है। और इसमें सबसे बड़ी बात है नो नेगेटिव मार्किंग होती है, तो आपके लिए ये प्लस पॉइंट है। और साथ में हम मान लो ओ एम आर पे इसका आपको एग्ज़ाम होगा, ओ एम आर पे होगा, तो आपको गोला भरने के लिए एक कॉपी दी जाएगी आंसर शीट, और एक क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा। तो ओ एम आर पे आपका होना है, तो आप प्रैक्टिस कर लेंगे कि ओ एम आर कैसे भरनी है, ये सब हम आपको आगे चल के बताएंगे। फिर बात करते हैं फ़ीस कितनी लगेगी। फ़ीस आपको बता दें कि पहले सेमेस्टर के लिए आपकी फ़ीस लगती है चार हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये। कितनी लगती है? चार हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये। लेकिन जब आप एडमिशन टाइम पे पहली बार फ़ीस जमा करेंगे तो आपकी फ़ीस पड़ेगी पाँच हज़ार दो सौ सतहत्तर, सतहत्तर रुपये। उसके बाद फिर हर सेमेस्टर में आपकी इतनी ही फ़ीस पड़ेगी चार हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये, क्योंकि एक हज़ार ये एडमिशन फ़ीस इंक्लूड करके ली जाती है। तो आप लोग पहली बार में आपको इतना पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। फिर अब हम बात करते हैं इसमें सीट्स कितनी होती हैं, कितनी सीट्स जो है इसमें होती हैं लगभग। तो हम बता दें कि आपको 800 प्लस लगभग सीट होती हैं, 800 प्लस सीट होती हैं B Com and B Com honours के लिए, ठीक है। फिर हम आ, आते हैं, बात करते हैं कि आपको इम्पोर्टेंट documents क्या-क्या ज़रूरत है, क्या-क्या आपको रखना है अपने साथ में, तो आप लोग इसे ज़रूर बनवा के रख लें। पहली बात तो आपका टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट लगेगी, तो टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट आप लोग अपने पास रखें और सुरक्षित रखें, बहुत ज़रूरी documents होते हैं ये सब। फिर आपका हम बता दें कि कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, कास्ट सर्टिफिकेट आप लोग बनवा के रख लिए। अगर जिसका दो तीन साल पुराना हो गया है तो आप लोग कोशिश करिए कि नया वाला बनवा लीजिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को प्रॉब्लम होती है। जैसे कई सारे स्टूडेंट होते हैं ओबीसी के हैं, लेकिन उनका क्या होता है कि कास्ट सर्टिफिकेट तीन साल से पुराना हो जाता है, तो उनकी जो है कैटेगरी रैंक जनरल में चली जाती है, तो उनको आगे चल के फिर एडमिशन लेने में दिक्कत होती है, क्योंकि वो जनरल को कम्पीट करते हैं फिर। तो इससे अच्छा आप जो भी कैटेगरी वाले हैं तो आप अपना जो है सर्टिफिकेट बनवा के रखिएगा पहले से ही। फिर आपका लगता है गैप सर्टिफिकेट। अगर जो भी स्टूडेंट मतलब जैसे ट्वेल्थ के बाद एक साल गैप कर दिए, उसके बाद entrance exam दे रहे हैं या यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाह रहे हैं, तो अगर उन्होंने गैप कर दिया तो आपका एक गैप सर्टिफिकेट लगेगा जो कि आपको यूनिवर्सिटी में जमा करना पड़ेगा। साथ में आपका टीसी, जैसे आप ट्वेल्थ एग्ज़ाम पास करेंगे उसके बाद स्कूल से ही आपके एक टीसी दी जाती है और साथ में एक दिया जाता है कैरेक्टर सर्टिफिकेट, वो भी दोनों आपको अपने पास में रखना है, क्योंकि ये दोनों भी यूनिवर्सिटी में documents के साथ सबमिट होते हैं।
फिर साथ में पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, दो चार फ़ोटो आप जो है बनवा के रख लीजिए, एकदम एकदम अभी क्लियर अपनी रिसेंट फ़ोटो बनवा के रख लीजिएगा, क्योंकि आपको ये सब चीज़ें आगे चल के बहुत काम आने वाली हैं यूनिवर्सिटी के अंदर, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद है इसमें आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। और अगर आपका कोई भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम WhatsApp group को ज्वाइन करके आप हमसे पर्सनल कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं, हम आपका सारा डाउट क्लियर करेंगे। और आप सिलेक्शन सीरीज 2.0 के साथ ज़रूर बनिए, आपको जो है सारी वीडियोस प्रोवाइड कराई जा रही हैं, प्लेलिस्ट बना दी गई है, आप लोग सारी को सारी वीडियो ज़रूर देखिए, ठीक है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।